तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd semester के एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि prachin etihas के most important question and answer के बारे में। आपकी जानकारी के लिए बता दें, हमारी जो Question Answer वाली जो सीरीज है वो शुरू हो चुकी है, क्योंकि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया रखा कि जल्द ही हमारी Question Answer वाली सीरीज चलेगी, जिसमें क्वेश्चन भी होंगे और उसके नीचे उसका उत्तर भी होगा। तो वो सीरीज चुल-, चालू हो चुकी है, आप लोग जल्द से जल्द क्लासेस को ज्वाइन करिए, ठीक है। और प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष आपका द्वितीय है यानी कि सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका जो है थर्ड है, सब्जेक्ट का नाम है एन एफ ए, ठीक है, ancient Indian history archaeology and culture, ये है सब्जेक्ट का नाम, और प्रश्न पत्र का नाम है political history of north India, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। और देखिए, इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सब फर्स्ट यूनिट से संबंधित होंगे। इससे पहले मैंने, अ, पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो कवर करा रखा है कि सिलेबस में क्या आएगा, कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आज की इस वीडियो में हम आपको फर्स्ट यूनिट से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, आज तक जितने पूछे गए उन सभी को आपको बताने वाले हैं, ताकि आपको आज की इस वीडियो से कम से कम 10 से 15 नंबर की हेल्प हो जाए, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। और आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि साहित्यिक स्रोत कितने प्रकार के होते हैं। ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, तो इसका उत्तर लिखेंगे। देखिए, सब prachin etihas के प्रश्न हैं, ध्यान से सुनेंगे। और BA 3rd semester के, ठीक है, यानी कि BA तृतीय सेमेस्टर के ये क्वेश्चन है और ये उसका उत्तर है। उत्तर मैंने अपने हिसाब से तैयार किए हैं और एकदम आसान भाषा में, ताकि आपको अच्छे समझ में आए। और ये सारे क्वेश्चन पिछले वर्षों में रिपीटेड हैं और इस बार भी पूरी आने की संभावना है। तो उत्तर लिखेंगे कि जो साहित्यिक स्रोत है ये मुख्य रूप से धार्मिक एवं गैर धार्मिक स्रोत में शामिल हैं, ठीक है, दो प्रकार के हैं। धार्मिक ग्रंथों में ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध जैन साहित्य को प्रमुख रूप से लिया जाता है। ब्राह्मण ग्रंथों में वेद, उपनिषद, ब्राह्मण उपनिषद, पुराण आदि को लिया जाता है। और गैर धार्मिक स्रोत में विदेशी यात्राओं का, आ, विवरण शामिल है। यानी कि साहित्यिक स्रोत को देखा जाए तो मुख्य, आ, दो रूपों में इनको डिवाइड किया गया है, धार्मिक और गैर धार्मिक। धार्मिक के अंतर्गत आते हैं ब्राह्मण ग्रंथों में वेद आता है, ठीक है, वेद आता है। और धार्मिक में, ठीक है, धार्मिक में वेद आता है, उपनिषद आता है और पुराण इत-, आदि को धार्मिक, अ, स्रोत में शामिल किया गया है, ओके। और वहीं पर अगर गैर धार्मिक की बात की जाए तो गैर धार्मिक स्रोत में विदेशी यात्रियों का विवरण शामिल है, यानी कि जो विदेश में यात्रा लोग करते हैं, फिर विदेशी जो यात्रा करते हैं वो कैसे कहाँ गए, उन्होंने क्या एक्सपीरियंस किया, वहाँ के बारे में उनको कैसे क्या पता नॉलेज मिला, क्या जानकारी मिली, क्या सीख मिली, ये सब शामिल है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतिहास के अध्ययन के लिए स्रोत कितने प्रकार के होते हैं। अगर आपको इतिहास के बारे में जानकारी लेना समझना है तो उसके लिए कुछ आपको स्रोतों के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो वही स्रोत के प्रकार बताना है। तो उत्तर लिखेंगे कि इतिहासकार डी वी महाजन द्वारा, यानी कि एक प्रमुख इतिहासकार हैं, विद्वान हैं, जिनका नाम है वी डी महाजन, इन्होंने कहा कि प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों को चार प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। ध्यान से सुनेंगे। पहला है साहित्यिक स्रोत, दूसरा है पुरातात्विक स्रोत, तीसरा है विदेशी विवरण और चौथा है जनजातीय गाथाएं, ठीक है। तो आपके जानकारी के लिए बता दें, अगर आपको इतिहास के बारे में जानकारी लेना है, उसका अध्ययन करना है, उसके बारे में सीखना है, उसके बारे में जानना है कि होता क्या था पहले, कैसे क्या सिस्टम था, तो उसमें आप लोगों को चार जो इसके स्रोत हैं उनके बारे में आपको जानकारी मिलेगी, मतलब कि उन चार स्रोतों से आपको जानकारी मिलेगी इतिहास के बारे में, ठीक है। तो इतिहास का अध्ययन करना है तो उसके जो चार स्रोत हैं पहले उनको जानना होगा, ठीक है। उन्हीं में आपको इतिहास के बारे में जानकारी मिल जाएगी, जिसमें साहित्यिक स्रोत हैं, पुरातात्विक स्रोत हैं, विदेशी विवरण हैं तथा जनजातीय गाथाएं। इसी प्रकार उत्तर लिखेंगे, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ओके, चलिए अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोत क्या हैं, ठीक है। हालांकि ऊपर मैंने आपको बता ही रखा है स्रोत के प्रकारों के बारे में, लेकिन ये क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोत क्या हैं, ठीक है। वहाँ पर प्रकार था, यहाँ पर उस चीज़ को अध्ययन करके स्रोत क्या हैं। तो ध्यान से सुनेंगे, प्राचीन भारत के अध्ययन के लिए पुरातात्विक सामग्री का होना जरूरी है, सर्वाधिक प्रमाणिक होनी चाहिए, मतलब कि पुष्टि होनी चाहिए। इसके अंतर्गत मुख्यतः अभिलेख आ जाएंगे, सिक्के होते हैं, इनसे हमें जानकारी मिलेगी प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में, ठीक है। स्मारक, भवन, मूर्तियाँ, चित्रकला, इन सब चीज़ों से हमें इतिहास के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलती है कि पहले आपने देखा बड़ी बड़ी मूर्तियाँ, आज भी लोग उनको देखते हैं, जानते समझते हैं, जबकि वो बहुत ही पुराने समय की हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे ऐसे चित्र बने हैं, बहुत सारे ऐसी कलाएँ हैं, ठीक है, जिससे आज आप लोग जब देखेंगे तो आपको पुराने दिन याद आएंगे, ठीक है। तो अगर आप उसके बारे में एनालिसिस करेंगे, जानेंगे, समझेंगे कैसे कब क्या, ये कैसे हुआ, कैसे नहीं हुआ, तो आपको पता चलेगा कि प्राचीन इतिहास था क्या, ठीक है। सिक्के जो हुआ करते, जो आजकल एक दो रुपये तीन चलते हैं, इससे पहले भी सिक्का चला करते थे। तो अगर आपको पुराने सिक्के मिलेंगे तो आप उसके बारे में जानकारी लेना चाहेंगे तो आपको इंटरनेट का सहारा लेना पड़ेगा, फिर कोई वीडियो देखनी पड़ेगी, तो आपको पता चलेगा कि सिक्के की शुरुआत कैसे हुई, कैसे क्या था, कैसे पुराने सिक्के कैसे चलते थे, उनकी वैल्यू क्या थी, तो इन सभी के बारे में जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो इन ये मुख्य कुछ स्रोत हैं जो कि मैंने आपको बताया। अगर आपको प्राचीन इतिहास के बारे में जानना है तो इन स्रोतों के बारे में आपको पहले पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, और इन्हीं स्रोतों से आपको जानकारी मिलेगी। अभिलेख, सिक्के, स्मारक, भवन, मूर्तियाँ, चित्रकला आदि, ठीक है। पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत जो है वो अभिलेख है। सबसे ज़्यादा जानकारी जो है वो अभिलेखों के माध्यम से मिलती है, ठीक है। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट कर लीजिए। तो ये जो अभिलेख होता है ये कठोर चीज़ों पे, और या फिर आप लोग कह सकते हैं कि पत्थर कह सकते हैं, मतलब जो कठोर होती थी, पत्थर हो गया, और धातुओं के अपेक्षाकृत या फिर उत्कीर्ण, यानी कि पत्थरों और धातुओं पे उत्कीर्ण जो कठोर चीज़ें होती थी उनसे उस पर जो लिखा होता था उससे हमको जानकारी मिलती है। जो चीज़ उस पर लिखा होता है उसे हम अभिलेख कहेंगे। यानी कि अगर सिंपल शब्दों में कहें तो जो चीज़ कठोर चीज़ों पे, यानी कि कठोर पे पत्थर आ जाएगा, बहुत कड़ी धातुएँ आ जाएंगी, उन धातुओं पे जो पाठन सामग्री लिखी होती है, पढ़ने योग्य जो है, उसको अभिलेख कहा जाता है। अगला, अगला क्वेश्चन यहाँ पर प्रस्तुत है कि साहित्यिक स्रोत का उदाहरण बताइए। तो भैया साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत साहित्यिक स्रोत वो सूचनाएं हैं जो लिखित रूप में होती हैं और उनके स्रोत पत्रिकाएं होती हैं, पत्र होते हैं, किताबें, रिपोर्ट, दस्तावेज आदि। तो ये आप सभी अच्छे से जानते हैं, किताबें, पत्र, पत्रिकाएं, रिपोर्ताज, ठीक है, ये सब दस्तावेज, इनमें लिखित रूप से सूचनाएं जो है प्रस्तुत की जाती हैं लिखित रूप में, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्राचीन भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोत कौन कौन से हैं, ध्यान सुनेंगे। प्राचीन भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत, हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ लेकिन फिर से सुन लीजिए, वेद हैं, ब्राह्मण हैं और अरण्यक और उपनिषद हैं, वेदांग है, महाकाव्य है, ठीक है, और आप लिख सकते हैं कि पुराण है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको लिखना है। अगर ये प्रश्न आता है कि भारत प्राचीन भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोत की बात हो रही है, यहाँ पर साहित्यिक स्रोत की बात हो रही है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ना कि यहाँ पर बात हो रही पुरातात्विक स्रोत की। साहित्यिक स्रोत से संबंधित प्रश्न है तो ध्यान रखेंगे, इसी प्रकार लिखेंगे। अगला कि अभिलेख किसे कहते हैं और इसका महत्व क्या है, तो भी मैंने अभिलेख के बारे में आपको बताया है, लेकिन फिर से सुन लीजिए। अभिलेख जो है वो पत्थर अथवा धातु जैसी, यानी कि जो कठिन चीज़ें हैं, जो कठोर चीज़ें हैं, उस पर अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर, जो कठोर चीज़ें कठोर चीज़ें हैं, ठीक है, चाहे वो धातु हो या पत्थर हो, ठीक है, या फिर आप लोग कह सकते हैं पहाड़ हो या फिर किला हो, जो कठोर हो, ठीक है, उस पे जो उत्कीर्ण किए गए, मतलब उस पे जो लिखे गए हैं, मतलब कि कुछ चीज़ें लिखी गई हैं और वो पाठन सामग्री है। पाठन सामग्री वही होगी जो लिखी गई हो, ठीक है, कुछ लिखा होगा तभी आप तो पढ़ेंगे ना। तो पत्थर और धातुओं पे जो पाठन सामग्री लिखी होती थी, ठीक है, उसको ही हम हम लोग अभिलेख कहते हैं, ठीक है, जिसके बारे में हमें पता चलता है कि ये किसने बनवाया है या फिर किस चीज़ के लिए बनवाया गया है, ठीक है, उसके बारे में हमको जानकारी मिलती है अभिलेख के ही माध्यम से। और इसी में अगला पॉइंट है कि प्राचीन काल में इसका उपयोग हो रहा है। शासक इसके द्वारा, यानी कि जो राजा होता था या जो भी ठीक है, राजा होता था या फिर शासक होता था, इसके द्वारा अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें एवं पढ़ सकें और पालन कर सकें। आधुनिक युग में भी इसका उपयोग हो रहा है। तो भाई जो चीज़ लिखी है उसको पढ़ के ही लोग रूल फॉलो करके ही आगे बढ़ेंगे। ये पहले से भी चला आ रहा, अभी भी है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे।
अगला कि अभिलेख किसे कहते हैं और उसके प्रकार बताइए। तो अभिलेख की परिभाषा तो आपने जान ली, लेकिन फिर से सुन लीजिए अलग तरीके से। अभिलेख क्या है, ध्यान से सुनेंगे। अभिलेख राजाओं तथा अन्य महत्वपूर्ण लोगों के द्वारा अपने आदेश को पत्थर व धातु जैसी कठोर सतहों पर खुदवाई जाने वाली लेख अभिलेख होती है। अभिलेख पत्थर, धातु या मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर राजाओं द्वारा ठीक है, राजाओं तथा अन्य महत्वपूर्ण लोगों के आदेश और उपलब्धियां खुदी होती हैं, जिनसे हमें पुराने इतिहास के बारे में या फिर उस चीज़ के बारे में जानकारी मिलती है। तो इस प्रकार इस प्रकार लिखेंगे। दो अलग अलग परिभाषाएं हैं जो आपको बेटर लगे वो तैयार कर सकते हैं अभिलेख की, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभिलेख आएगा पक्का एक सौ एक परसेंट। अभिलेख से आप क्या समझते हैं, प्रमुख अभिलेखों के नाम बताएं, ठीक है। तो ये भी सेम टू सेम वैसे ही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर बताया गया कि प्रमुख अभिलेखों के नाम लिखना है, ठीक है। भाषा मैंने आपको बता रखी, अब यहाँ पर आपको अभिलेख के बारे में उनका नाम जानना है बस, ठीक है। तो नाम यहाँ से आपको जानकारी हो जाएगी, यहाँ से पढ़िए। भारत में बहुत से अभिलेख मौजूद हैं। विश्व का सबसे प्राचीन अभिलेख सुमे, ठीक है, सुमेरिया का काट वंशीय शासक द्वारा खुदवाया गया अभिलेख बहुत ही प्रचलित हुआ है। इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे जो कि प्रमुख अभिलेख है, आपने जान लिया, सुमेरिया का अक्काट वंशीय शासक द्वारा खुदवाया गया अभिलेख था, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अभिलेख का क्या महत्व है, मतलब इसका यूज क्या है, मतलब महत्व क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो ध्यान सुन लीजिए, मेन पॉइंट है कि भारतीय इतिहास में अभिलेखों का बहुत बड़ा महत्व है। अभिलेखों के माध्यम से हमें तत्कालीन भारत की राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक और आर्थिक स्थितियों की जानकारी मिलती है। अभिलेख के लिए कठोर वस्तु जैसे कि पत्थर, धातु, ईंट, मिट्टी की तख्ती, ताड़पत्र का उपयोग किया जाता था। मतलब कि इस पर क्या होता था, कड़ी जो धातु होती थी, कठोर जो धातु होती थी, उसी पे वो चीज़ लिखी जाती थी। तो इससे हम लोगों को राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक, आर्थिक स्थितियों की जानकारी मिलती है, ठीक है। जो पुराने अभिलेख उसमें सब चीज़ें लिखी हैं, तो उनमें हम इन सभी के बारे में हमको जानकारी मिलती है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। लीजिए अभिलेख के प्रकार क्वेश्चन आता है तो लिखेंगे अभिलेख के प्रकार जैसे आ गया तो लिखेंगे व्यापारिक तथा व्यवहारिक अभिलेख, अभिचारक अब ठीक है अभिलेख और उपदेशात्मक अभिलेख, समर्पण अथवा चढ़ाव अभिलेख, दान संबंधी अभिलेख, ठीक है, प्रशासकीय प्रशस्ति, स्मारक, ये सभी क्या हैं, अभिलेख के प्रकार हैं, तो ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन आ जाए कि भारत के प्राचीन अभिलेखों के नाम लिखेंगे तो भारत के प्राचीन अभिलेखों में आप लोग लिखेंगे खारवेल हाथी गुफा का अभिलेख, जूनागढ़ का अभिलेख, उदयगिरी गुहा लेख का अभिलेख और भीतरगांव अभिलेखा या भीतरी स्तंभ अभिलेख, ठीक है, भानुगुप्त का एरड़ स्तंभ लेख, मेहरौली प्रशस्ति लौह स्तंभ अभिलेख, बेसनगर का गरुड़ स्तंभ लेख। तो इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे, ठीक है। तो ये रहा अभिलेख के क्या हैं ये सब अभिलेख के प्रमुख, ये प्रमुख अभिलेख है, प्राचीन अभिलेखों के नाम है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में मैंने फर्स्ट यूनिट से संबंधित जितने प्रश्न पूछे जा सकते थे और जितने पिछले वर्षों में पूछे गए सारे के सारे कवर करा दिए, उसका प्रश्न भी बताया, उसका उत्तर बताया बताया, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। जब हमारी क्लासेस चलेंगी तो नेक्स्ट वीडियो हम सेकेंड यूनिट कवर करेंगे, फिर तरह पूरी सिलेबस की तैयारी कराएंगे। और ये आपका अपना चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए Question Answer के साथ तो टेली व्हाट्सअप का टेली व्हाट्सअप पर मैसेज कर दीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद।